हेलो दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर awdhesh singh है और मैं एक ऑथर हूँ। दोस्तों, मैं इंडियन रेवेन्यू सर्विस, भारतीय राजस्व सेवा में 25 साल तक था। मैंने राजस्व सेवा 1991 में ज्वाइन की और IRS custom and central excise में 25 साल नौकरी करने के बाद में मैंने 2016 अक्टूबर में वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स मुझसे बार बार पूछते रहते हैं। जब भी मैं उनसे मिलता हूं मुझसे पूछते रहते हैं कि Civil Services Examination की कैसे तैयारी की जाए ताकि आप सक्सेस को जल्दी से जल्दी पा सकें और टॉप से टॉप रैंक पा सकें। सो, आज मैं आपको ऐसी 10 टिप्स बताने जा रहा हूं, 10 टिप्स आपको दूंगा कि जिसको अगर आप फॉलो करेंगे तो आप Civil Services Examination में बहुत ही अच्छी रैंक ला सकते हैं और जल्दी से जल्दी सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, डिसाइड अर्ली। आप Civil Services में जाना है कि नहीं जाना है, इसका फैसला जल्दी से जल्दी ले लें। दोस्तों, मैंने बहुत लोगों को देखा है कि वो पहले बीटेक करते हैं या एमबीए करते हैं या वो जो है आपका एमबीबीएस करते हैं, उसके बाद में साल दो साल नौकरी करते हैं, उसके बाद में फिर डिसाइड करते हैं कि उनको Civil Services देना है कि नहीं देना है। फिर वो 25-26 साल के हो जाते हैं और 25-26 साल के होने के बाद में जब वो Civil Services की तैयारी शुरू करते हैं स्क्रैच से, तो उस प्रोसेस में 2-3 साल लग जाते हैं, तब तक उनके बड़े कम अटेम्प्ट बचे होते हैं और वो अक्सर सफलता को नहीं प्राप्त कर पाते हैं। तो इसलिए सबसे ज़रूरी दोस्तों यह है कि आप जितनी जल्दी हो सके Civil Services की तैयारी के बारे में माइंड मेकअप कर लें। अगर आप ग्यारहवीं बारहवीं में डिसाइड कर लें तो उससे बेहतरीन कुछ नहीं है, क्योंकि फिर आप अपने जो सब्जेक्ट्स हैं 8 सब्जेक्ट्स ले सकते हैं, चाहे जो आपको पसंद हो, या इवन अगर साइंस सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो वो सब्जेक्ट आप में ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर सकते हैं जिसमें आप Civil Services देना चाहते हैं। इस तरीके से जब आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, साथ साथ में आपकी Civil Services की तैयारी भी हो रही है, फिर आपके जो पूरा साल आप जो है Civil Services की तैयारी में डिवोट कर सकते हैं। तो सबसे पहली एडवाइस ये है कि आप सबसे जल्दी से जल्दी ये डिसाइड कर लें कि आपको Civil Services देना है। दूसरा, मान लीजिए कि कई बार क्या होता है कि हम ये चाहते हैं कि भाई एक बैकअप ऑप्शन हो। इस वजह से क्या होता है कि हम सोचते हैं इंजीनियरिंग कर लें, डॉक्टरी कर लें, क्योंकि Civil Services में तो 5 लाख लोग अपीयर होते हैं और उसमें 1000 से भी कम लोग सेलेक्ट होते हैं, तो पता नहीं मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। अगर आपके दिमाग में ये है और आपने इस वजह से, मान लीजिए कि आपने सेलेक्ट किया है Civil Services में, मान लिया आपने बीटेक सेलेक्ट किया या एमबीबीएस सेलेक्ट किया, देन उस सिचुएशन में दोस्तों मैं आपको ये एडवाइस करूंगा कि जितनी जल्दी हो सके आप शुरू कर दें। जैसे कि अगर बीटेक सेकेंड ईयर से ही आप तैयारी शुरू कर दें तो आपको 3 साल का समय मिल जाता है और आप रोज़ अगर उसमें 2 घंटे 3 घंटे आप तैयारी करते रहते हैं तो जब तक आप पूरा करेंगे, तब तक आप बीटेक पूरा करेंगे, तब तक आपकी आधी से ज़्यादा तैयारी हो चुकी होगी। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अगर प्रोफेशनल कोर्सेज में भी जाते हैं तो जल्दी से जल्दी अपनी Civil Services की तैयारी को शुरुआत करते हैं।
तीसरा दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमें रेगुलर होना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम दो तीन घंटे भी रोज़ तैयारी करते हैं तो साल भर के अंदर हज़ारों घंटे की तैयारी हो जाती है। अगर हम इसमें समर वेकेशंस को, विंटर वेकेशंस को और छुट्टियों को दो घंटे, दो दिन सैटरडे संडे अगर हम जोड़ दें और जितने हॉलीडेज होते हैं उसमें जोड़ दें, तो आप एक साल के अंदर चार से पाँच हज़ार घंटे की Civil Services की तैयारी कर सकते हैं। और इसके लिए ज़रूरी है कि आप एक हैबिट डालें, जैसे आप रोज़ पेपर पढ़ें, रोज़ नोट्स बनाएं, रोज़ कम से कम दो तीन घंटे का समय जो है Civil Services की तैयारी पे दें। अगर आप इसको करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी Civil Services की तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से होगी। नेक्स्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि हम बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, जैसे हमने किताब पढ़ी या हमने मान लिया नोट्स देखे या हमने पेपर पढ़ा तो हमें लगा कि यार हमारे दिमाग में घुस गया है, लेकिन फिर आप अगले दिन कोई चीज़ पूछेंगे तो आप सब भूल जाएंगे। इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हम एक नोट्स बनाने की हैबिट बनाएं। तो जब भी हमें कोई इंपॉर्टेंट चीज़ दिखती है तो अपनी एक नोट्स कॉपी हमेशा रखें और उसमें आप उसको नोट कर लें। उसके बाद में फिर आप चाहें तो उसको कंप्यूटर में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं ताकि आप बाद में भी उसको रेफर कर सकें। तो ये नोट्स बनाने की हैबिट आप एनसीईआरटी बुक से पढ़ें, उसके नोट्स बनाते रहें। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं उससे आप नोट्स बना लें, और अगर ज़रूरत हो तो न्यूज़पेपर की कटिंग भी आप अलग स्टोर करके एक फाइल में आप रखते जाएँ। तो ये एक हैबिट ऐसी है कि इसको अगर आप बनाएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो रिटेंशन लेवल है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर जाता है। उसके बाद में दोस्तों आप नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कि आप रिवाइज करने की आदत डालें। हम अगर मान लिया उस समय हमने नोट्स बनाया, लिख भी लिया, याद भी कर लिया, लेकिन हम उसको थोड़े समय बाद में भूल जाते हैं। अगर हम चाहते हैं कि वो हमें याद रहे तो हमें एक हैबिट बनानी पड़ेगी कि कम से कम हर हफ्ते हम उन सारी चीज़ों का रिवीजन करें जो कि भूलने वाली हैं। डेट्स को हम याद करें और लिख लिख करके हम उसकी प्रैक्टिस करें। आप ये भी एक हैबिट बना सकते हैं कि जैसे संडे का आपने समय, फोर नून का समय आपने ईयर मार्क कर दिया कि उस दिन आप पूरे हफ्ते में आपने जो तैयारी की उसकी आप रिवीजन करेंगे, या आपने दिन के अंदर जब आपका पढ़ने का मन नहीं है तो आपने उन रिवीजन का जो नोट्स है, जो नोट्स है उनको रिवाइज कर दिया और इस तरीके से वो बातें आपके दिमाग में पक्की होती चली जाएंगी। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ऑप्शनल का जो सिलेक्शन होता है Civil Services में, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ऑप्शनल 500 नंबर का होता है और अगर आप गलत ऑप्शनल सेलेक्ट करते हैं तो उसमें आपके अच्छे नंबर नहीं आ सकते हैं। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि वो ऑप्शनल वो सेलेक्ट करते हैं जिसमें सारे लोग सेलेक्ट कर रहे हो या जो बहुत पॉपुलर ऑप्शन हो, या फिर जो उन्होंने ग्रेजुएशन में किया हुआ है, चाहे वो इंजीनियरिंग की हो, मेडिसिन की हो, वो ऑप्शनल सेलेक्ट करते हैं। ये बहुत अच्छा एक अप्रोच नहीं है। ऑप्शनल वो सेलेक्ट करें, नंबर वन दो क्राइटेरिया रखें। एक तो उसमें जो आपका एप्टीट्यूड हो, जैसे कि अगर आप लिखने की कला में माहिर हैं, आपकी हैंडराइटिंग अच्छी है, आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी है, तो आप ऐसे सब्जेक्ट सेलेक्ट करें जिसमें कि ये इन चीज़ों से आप अच्छे स्कोर कर सकते हैं। और उसी तरीके से अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे हैं तो आप साइकोलॉजी टाइप के, फिजिक्स है, मैथ्स है, इस टाइप के सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप सब्जेक्ट चूज़ करते समय ये दो क्राइटेरिया का ध्यान रखें कि वो स्कोरिंग हो और दूसरा कि उसमें आपका एप्टीट्यूड हो, और आप बाकी लोगों को देख करके अपने सब्जेक्ट का सिलेक्शन ना करें, अपने हिसाब से सब्जेक्ट का सिलेक्शन करें।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ये है कि हमें राइटिंग जो है उसकी स्किल डेवलप करनी पड़ेगी। हम ज़्यादातर लोग जो हैं वो राइटिंग में बहुत अच्छे नहीं होते हैं और ख़ास तौर से अगर हमें कोई चीज़ अगर मान लिया कि हमको सौ वर्ड्स में, दो सौ वर्ड्स में अगर हमें लिखनी है तो हम उसको बहुत अच्छे तरीके से नहीं लिख पाते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम रेगुलर एक राइटिंग की प्रैक्टिस करें और अगर लिख लिख करके आप याद करते हैं तो आपकी राइटिंग की प्रैक्टिस तो साथ साथ ही चलती रहती है। आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि मेंस में जितने पेपर्स हैं सारे सब्जेक्टिव होते हैं और सब्जेक्टिव पेपर्स में प्रेजेंटेशन बड़ा मैटर करता है। आपकी हैंडराइटिंग कैसी है, आपका ग्रामर कैसी है, आप स्पेलिंग मिस्टेक करते हैं कि नहीं करते हैं, और ये सारी चीज़ें तभी सुधरेंगी जब आप लिखने की आदत डालेंगे। और जैसा हम कहते हैं कि practice makes a man perfect, तो अगर आप रोज़ लिखेंगे, रोज़ प्रैक्टिस करेंगे या ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी राइटिंग स्किल्स इंप्रूव होंगी और उससे आप बेहतरीन नंबर स्कोर करने में कामयाब होंगे। उसके अलावा दोस्तों एक चीज़ जो मैंने देखी है, जब हम लोग सिविल सर्विसेज की तैयारी करते थे तो हमने देखा था कि अगर हम एक छोटा सा ग्रुप बना लें जिसमें तीन चार पाँच लोग हों और हम आपस में डिस्कस करें, तो उससे हमने देखा है कि हमारी जो प्रिपरेशन है उस पर बहुत ही सकारात्मक फ़र्क पड़ता है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि सिविल सर्विसेज का तो इनफाइनाइट सिलेबस है और ये हमारे लिए संभव नहीं है कि हम हर चीज़ कवर कर सकें। तो जब हम तीन चार लोग मिलकर के तैयारी करते हैं तो एक टॉपिक एक ने तैयार कर लिया, दूसरा दूसरे ने तैयार कर लिया, तीसरा तीसरे ने तैयार कर लिया, और उसके बाद में जब हम डिस्कस करते हैं और एक दूसरे को एक अपने जो हमने पढ़ाई की उसको बताते हैं, तो डिस्कशन के दौरान चीज़ें हमें बेहतरीन तरीके से और आसानी से हम जो है उसको याद हो जाती हैं। इसी तरीके से दोस्तों जब हम आपस में डिस्कस करते हैं तो हमको ये भी पता चलता है कि किस एरिया में हमारी वीकनेस चल रही है, तो हम एक दूसरे से क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, हम एक दूसरे की कमी को बता सकते हैं और इस तरीके से क्या होगा कि हम डिस्कशन के माध्यम से एक स्टडी ग्रुप बना करके बहुत ही अच्छे तरीके से सिविल सर्विसेज की तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो मुझसे लोग हमेशा पूछते रहते हैं कि क्या मुझे कोचिंग ज्वाइन करनी चाहिए कि नहीं ज्वाइन करनी चाहिए। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि कोचिंग ज्वाइन करना डेफिनेटली एक एडवांटेज रहता है, क्योंकि आपके पास में एक सिलेबस है, आप उसको कंप्लीट करते हैं टाइम से, और उसी तरीके से जब आप कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो आपको बाकी लोगों के साथ पढ़ने की भी प्रेरणा मिलती है, टीचर्स भी होते हैं। तो कोचिंग अगर ज्वाइन कर सकते हैं अच्छी बात है, लेकिन अगर आप कोचिंग नहीं ज्वाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं तो उससे कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है। मैंने जैसे कि सिविल सर्विसेज में कोई कोचिंग ज्वाइन नहीं ज्वाइन की थी और मेरे जैसे सैकड़ों ऐसे लोग हैं जो कि सिविल सर्विसेज में बिना कोचिंग के सेलेक्ट होते हैं। तो इसलिए कोचिंग ज्वाइन करना इतनी ज़रूरी नहीं है। आप आज की तारीख में ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं, आप बहुत सारा मटेरियल जो है वो परचेज़ कर सकते हैं, रेडी मटेरियल परचेज़ कर सकते हैं, या फिर आप अच्छी किताबों से भी बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो अगर आप कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप नहीं भी कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं तो उससे कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है। आप सिविल सर्विसेज की तब भी बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। और आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ये है कि सिविल सर्विसेज के लिए कम से कम आप तीन चार साल का समय रखें।
देखिए, Civil Services की जो पहला अटेम्प्ट होता है उसी को तैयार करने में कम से कम एक साल के समय आपको लगता है। एक साल तो आपको मिनिमम Civil Services की तैयारी करने में आपको लगेगा ही लगेगा। उसके बाद में फिर अटेम्प्ट देने में प्रीलिम से लेकर के जो फाइनल इंटरव्यू के रिजल्ट्स आते हैं तब तक एक साल का और समय लग जाता है। तो सिंगल अटेम्प्ट देने में कम से कम आपको दो साल का समय लग जाता है। लेकिन अगर आप देखें तो Civil Services में आज की तारीख में जो लोग सेलेक्ट हो रहे हैं उनकी जो एवरेज एज है 26 से 28 साल के बीच में होती है। इसका मतलब कि वो कम से कम तीन चार साल, तीन चार, तीसरे या चौथे अटैम्प्ट में भी सेलेक्ट हो रहे हैं बहुत सारे लोग। एंड नॉर्मली आपको मेंटली तैयार रहना चाहिए कि कम से कम आपको दो या तीन अटैम्प्ट तो देने ही हैं। और इसके लिए ज़रूरी है कि कम से कम दो तीन साल का आप हॉरिजन रखें और जब भी आप प्रिपेयर करें तो मेंटली मान के चलें कि दो अटैम्प्ट तो कम से कम आपको देने हैं और इस वजह से कम से कम तीन साल का प्रिपरेशन टाइम का गोल आप लेकर के चलें। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि अगर आप ये जो दस टिप्स मैंने आपको बताए हैं अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो आप Civil Services में आपके जो सक्सेस है उसके जो पॉसिबिलिटी है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी रैंक लाने में कामयाब होंगे। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो वीडियो है, ये जो मेरे सजेशंस हैं वो आपको फ़ायदेमंद साबित होंगे। आप इनको ध्यान में रख करके Civil Services की तैयारी करें तो आपको कामयाबी मिलेगी। ऑल द बेस्ट। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको शेयर करें और अपने कमेंट्स दें ताकि हम उनका जवाब दे सकें और इन वीडियो को और भी बेहतरीन बना सकें। आपका अवधेश एकेडमी पे स्वागत है। Thank you very much.